इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ramax Pharma Nutscal-CT tablet. Nutscal-CT tablet calcium और विटामिन डी की कमी के लिए कैल्शियम और विटामिन D3 का एक संयोजन है। ये पोषण संबंधी कमियों को पूरा करता है जो केवल आहार से पूरी नहीं होती हैं और शरीर को आवश्यक पूरक प्रदान करता है। ये कमी का प्रबंधन करता है जिससे संबंधित बीमारियों का प्रबंधन होता है और शरीर के समग्र कार्यों, विकास और स्वास्थ्य का समर्थन होता है। इसे डॉक्टर की अनुशंसित खुराक अवधि के अनुसार भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है और इसे नियमित रूप से लिया जा सकता है, डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई अवधि से अधिक नहीं, अधिमानतः प्रत्येक दिन एक ही समय पर। सुरक्षित उपयोग सुनिश्चित करने के लिए किसी भी मौजूदा चिकित्सा स्थिति या समवर्ती दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर प्रदाता को सूचित करें। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। 1. ये स्वास्थ्य पूरक शरीर में कैल्शियम और विटामिन D3 के स्तर को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है। 2. ये कैल्शियम और विटामिन डी की कमी को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। 3. ये दवा शरीर में मौजूद पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने में भी मदद कर सकती है। 4. ये हड्डियों की बीमारियों के खतरे को कम करने में भी मदद करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।